नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज के इस वीडियो को शुरूश लिकर अंध तक जरूर दिखेगा जी दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार होने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप शबी की जुनकाल में कुश्यों की बारिश होने वाली है जिया दोसों, हम आप शुभी को बता दें कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार दुख, शमर्शाय और परिशानियां ही चल रही थी कभी भी उम्मिद की नई किरन आप शुबी की जुनकाल पर नहीं जगी और दोस्टों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान हो गए लेकिन दोस्टों माप शुबी को बता दे कि आप यह बात तो जानते हैं कि भगवान के घर देर हैं अंदेर नहीं है जिया दोसों भगवान व्यक्ति के मदद आवश करते हैं बले ही अपना रूप में नाये लेकिन दोसों रूप बदल कर किशी शंकेत के दवरा उनकी एशे मदद करते हैं उनकी जुँकाल में शिचमतकार करते हैं कि दोसों उनका जीवन ही बदल जाता है जिय दोसों और आप शिवी के भी जूनकाल में जो गरहों के स्ति बनने वाली है जो गरहों में गोचर होने वाले हैं आपको बहुत ही बड़ा धन देने वाले गरह है जिए दोसों हम आप शिव को बता दें कि एकेशे पेड़ हैं जिनके पास दस कडोरों का भी धन है अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोसों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन को ही बदर शक्ता है जिया दोसों तो दोसों आज की इस वीडियो में हम आप शिवी को यह बात बताएंगे कि यह पेड़ कौन्षा पेड़ है किस जगह पर है और इनकी पहचान आपके शेकर शकते हैं केश्य यह पेशा आपको प्राप्त हो शकता है धनकेश्य आपको मिल सकता है शबी जनकारियां पूरी तरह गरह गोशर पर निमीत है साधी साथ दोस्तों आप आपको अपने जुनकाल्ब में कौश विश्य शावधियां रखनी है ताकि दोस्तों फिर शे यह श्रमें आपके जुनकाल्ब में दोबारा ना आए ज्या दोस्तों उनके लिए बहुत ही महत्पुन पाए है जिसे दोस्तों मालक्षमी आपसे बहुत ज्यादा प्रशन होंग और धन की कमी आपके जुनकाल्ब पर कभी भी नहीं होगी तो दोस्तों विडियो को अन्त तक देखिएगा थोड़ा शबी मिश ना करें नहीं तो दोस्तों आप इस धन शेव अंचित रह शकते हैं इसलिए दोस्तों विडियो को शुरू से लेकर अन्त तक जरूर शुरुआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत यह अच्छी ग्यान से तो एक बार भगवान श्रीकिष्ण से अरजुन बोले कि के शब मिर्ट्वी की होनी है तो हम शत्संग भजन शेवा शिमरन क्यों करें जो इंसान मौज मस्तिक करता है मिर्ट्वी तो उसकी भ जाती है लेकिन जब उन्हीं दातों से जब अपने बच्चों को पगड़ती है तो उसे मारती नहीं बहुती नाजुग तरिकेशे एक जगह से दुसरे जगह पहुंचा देती है दात भी वही है मुह भी वही है पर परिणाम अलग-अलग होता है ठीक उशी प्रकार होगी पर एक प्रभु के धाम में और दुसरा चौराशी के चकर में जीया दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण का हिया घ्यान अगर आपको सच्चा लगा हो इन पर यकिन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष में लिए जैश्री कृष्णा रादे रादे तो आई दोस्तों से शाथ बात करते हैं कि अब आप शबी की जुनकाल में या पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा केशे या दस कड़ोरों का धन आप शबी को मिलेगा मालेक्षमी का अश्रवाद आपकी जु दोस्तों सबसे जानकारी हम आप शबी को बता दे कि इस धन को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ बातों का बहुत ज़्यदा विसेज ध्यान रखना होगा अगर आप इन बातों का थोड़ा अशावी ध्यान नहीं रखेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए यह धन आपको मि के लिए नहीं पाएगा कि दोस्तों जाने अंजाने में आप गलती कर देंगे और यह धन आपके हाँ से वंसित हो जाएगा तो दोसों वह बाते आपको बताने वाले है तो दोस्तों विडियो को पहुत यहदा गौश शुनीएगा पर धन की बात आती है तो सबहुती है मां मुलकष्मी का ऊवाश शुक्ष शुयदू मैं झायरा को सबसे पहले मानना होगा कि आपके घर्षे कहीं न कहीं मालक्ष्मी अवसी रुष्ट हो गई है आपके उपर मालक्ष्मी का नजर नहीं है जी दोसों तो दोसों आपको शब से पले अपनी जिनकाल में क्या करना है कि मालक्ष्मी को प्रशन्य के लिए करने के लिए आपको शुकरवार की दिन मालक्ष यह इचवक आपको आपके अलिये ही लेकर दोस्थ परप्त करने के लिए भी मालक्ष्मी आपको कुछ शंकेत देने वाले हैं जैसे ही अपको यह धन नहीं मिल सकता, तो लोस्दों। और अगी वीडियो में बात करींगे जैसे दोस्थे-डोसे-ब आप शुभी को बता दे कीमाल अख्षमी हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत बड़े-बड़े चमतकार करते हैं कुछ इसे शंकेद देते हैं कि उनके जुनकाल में पूरी तरह बदलाव हो जाते हैं जे दोसों कई बार तो मालक्षमी कायशा चमेशा चमतकार यह दोसीं और यह पेड़ की नीची जो पेशा है आप शबी को पराप्त होने वाले हैं जय दोसीं आफा प्रश्वी को मालक्षमी इंसे प्रशन शंतूश नहीं होगी तो दोस्तों आपको अपने जुनकाल में करना क्या है कि जब भी आप अपने घर में पूजा करें कोई भी शुब मंगलिक कारी करें तो दोस्तों एशे अस्थान पर करें जहां पर किसी के लडाई के जगडे के या पिर एशे हला जो ताना शाहिक हो वो आपके कारों में नहीं आना चाहिए और आपका मन, आपका अत्मा स्वयंग मालक्षमी के पास शमरपित रहना चाहिए प्रशन तो होगी शाती आपके भाग को भी चम्तका देंगी जी दोसु तो दोसों इन बातों का वीच्षे ज़ियान आपको अपने जूनकाल पर रखने है तबी दोसों यह धन आपको प्राब्ध हो शकते हैं परेशत दोसर मालक्षमी शुवभगतों के शुवभगतों के शुवगतों प्रशन हो जाते हैं लेकिं दोस्तों शर्दा शब से बड़ी चीज है कि अपने शाफ शफाई और अपने घर की स्वक्स्ता पर आप ध्यान दे। शाफ शुत्रे अस्थानों पर ही मा लक्षमी का वास होता है। तभी आपके घर में भी पेशों की बड़त्री होगी। तभी आपके घर में बरक्कत होना भी प्रारम हो जाएगा। अगर आप अपने शिवी बातों का ध्यान नहीं दखते थे तो आशे ही रखना प्रारम कर दें। यकीन मानिए मा लक्षमी का वास आपके घर पर आवश होगा। दोस्तों व्यक्ति व्यक्ति पूरे माट करते हैं। आप श्री बता दें कि आपके गर के परश्मी दिखाई दें दोस्तों यकीन मानिए वह पेड़ा आपके किश्मत के ताले को खुलने वाले पेड़ शाविद होंगे जया दोस्तों अगर इश्कोन में आपके कहीं नीम का पेड़ दिख जाए तो दोस्तों वह तो मालक्षमी का शब्षे बड़ा घर है जया दोस्तों यकीन मानिए आपके जिवन को ही बदल देगा लेकिन दो कारियों को दोस्तों जान ले तभी यहां चीज आपके उपर काम करेगा जीए दोस्तों शब्से पहले दोस्तों आप शिवी को बता दे कि अपने मन को शाप कर ले अपने धिर्दय को शाप कर ले और शच्चे मन से शुबह उठकर मालक्षमी के मंत्रों का अप जाप करें जय दोस्तों जब तक आपका मन पूरी तरह से पवित्र न हो जाए। दोस्तों मालक्षमी के मंत्रों का जाप करते रहें काहितरी मंत्रों का जाप दोस्तों करते रहें। श्रादेशा दोसों आप शिभी को बता दे कि अगर आपके घर में गंगा जल है तो दोसों उन्हें लेकर शुभा उठकर अपने आपको पवित्र करकर दोसों उठ जाएं और अपने घर के उत्री और पश्मी कौन के सामने जो भी आपको पेड़ दिखाई दे उसकी सामने आ शुभा के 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 पीड़ की नएक पेड़ कि निची आपको एक हाथ का गण्डा करने के बाद उसी पर एक पानी रख दे जे दोस्व एक लोटा पानी रखने के बाद उसमें एक फूल और यहाँ शिंदूर डाल दे और दोस्व वहाँ चाप तूरं चुपसाप घर चले आए पैर को पीछे करके कि दोस्व और मुड़ने के बाद दोस्व आपको दोबारा पैर की दरब देखना नही और दोस्व अगली शुबह आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदूर उस गड़े में है तो दोस्व यकीर मानिए उस पेड़ की नीचे आपको यहाँ कड़ोरों का धन प्राप्त हो जाएगा जै दोस्व और एक बात ध्यान में रखे हैं कि जब भी आप यह शिक उस पेड़ की रीचे जाए जब भी आप इसे शुबकारियों को करने जा रहे हैं तो दोस्व किसी को भी ना बोलें और नहीं कोई आपको टोक पाई इसके लिए आपको अमरी तबिला के हिश्व में जाना है तीन से पांच बज़े के बीच में जाना है जिए दोस्व यकि दोस्व मालक्षमी का हार ही घमंड है तो दोस्व कभी भी घमंड ना करें और नहीं इस पेशिके बारे में किसी को बताए दोस्व अपने जुनकाल कि शबीर शुक्स उदाओं को इन पेशों से आप प्राप्त कर लें शातिस साथ दोस्व आपको बितादे कि शमिशमें प जो कि आपके भाग वो चमका शकती है दोस्व अमीद करते हैं आज को यह वीडियो आपको प्रशन आया है तो दोस्व वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूले धन्यवाद